वेल्कम बैक फ्रेंट्स तो अवर न्यू एपिसोड आफ साइबर शोओ विछ स्नेहल वकील ना उनलोग टेज वेल अभी तक हमने बहुत सारी अलग अलग बाते कही हैं जिसमें हमने देखा है कि face app और ऐसे जो भी social media application है उसे अगर हम prudently use नहीं करते तो वो हमारे privacy के लिए कितना बड़ा खत्रा हो सकता है आज जो story मैं आपके साथ share करूँगा this is in relation to face app और वो social media कितना beneficial हो सकता है किसी के लिए उसके उपर आधारित है वेल यह story है एक लड़के की जो आज से करीबन 18 साल पहले गुम हो गया था वो लड़के का नाम है लू शैंग and he belongs from China वेल यह जो लड़का है वो आज से करीबन 18 साल पहले एक construction site के ऊपर से kidnap हो गया था उसके बाद उसके parents लगातार उसके जो biological parents है वो लगातार उसे दूनने की कोशिश कर रहे थे recently police department की help से and with the help of face app उन्होंने लू शैंग का जो sketch है कि after 18 years वो कैसा दिखेगा वो develop किया उसके बाद police department ने with the help of lab facial recognition technology उस picture को और जादा accurate बनाया और एक proper image derived की उस image के जैसे दिखने वाले करीबन 100 लोगों को उन्होंने target किया और उन्हें बुलाया उनका जो भी background था वो search किया उसके बाद उन्होंने ये confirm किया कि शायल लू शैंग जो है वो ये लड़का हो सकता है जब उन्होंने लू शैंग के साथ बात की तो initially लू शैंग ने वो चीज़ denied कर दी he denied के उसका कोई kidnap हुआ था क्योंकि he was not aware about it उसके बाद police ने उसका DNA test किया with reference to his current parents जो अभी के उनके current parents थे उसके साथ उसका DNA match किया गया जो match नहीं हुआ thereafter उसके जो biological parents थे उसके साथ उसका DNA test करवाया गया और luckily वो match हो गया after that जो उनके current parents थे उन्होंने भी वो चीज़ accept की कि उन्हें ये लड़का मिला था before near about 18 years और अभी उनके जो biological parents है उन्होंने current parents जो उसके थे उसका बहुत ही thanks किया कि उन्होंने उसकी जो भी child थी उसकी बहुत अच्छी तरह से परवरिश की वेल ये जो एक case था वो एक बहुत ही बहतरी case है with reference to social media apps कि अगर हम उसका prudently consciously और aware होके proper use किया करे तो वो कितना helpful हो सकता है तो मैं आपसे यही कहुँगा कि जो भी हमारे social media apps है उसे थोड़ा carefully aware होके और consciously use कीजे ताके आप उसका best potential use कर पाऊ so this was today's story in relation to face app जल्दी हम बिनेंगे किसी नए case के साथ till then keep watching cyber show with Stainer Lucky Now thank you